Hello everyone, welcome to Dronacharya Education study. Friends, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे CUET पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम का एडमिशन प्रोसेस के बारे में, कैसे आपको अलग-अलग यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलता है। यहाँ पर हम सब कुछ डिटेल प्रोसेस को डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, इसलिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। यदि फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पे नए हो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, आपके दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इंफॉर्मेशन बुलेटिन में आपको चैप्टर नंबर 11 में यहाँ पर आपको डिटेल प्रोसेस दिया गया है। Okay, CUET post graduate 2022 NTA score for admission in participating university. तो एनटीए का जो कि आपको Score Card दिया जाता है, उसी Score Card के बेसिस से ही आपको एडमिशन मिलता है अलग-अलग पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज़ में। ओके, तो फर्स्ट यहाँ पर बोला गया है एनटीए का स्कोर क्या है। तो NTA score of CUET PG 2022 would be valid for admission to the academic year 2022 and 23 only. तो एकेडमिक सेशन 2022 एंड 23 के लिए ही ये स्कोर आपका वैलिड होगा एडमिशन के लिए। नेक्स्ट बोला गया है score and candidates data will be share with the university where he और शी हैज अप्लाइड। तो यहाँ पर जो कि आपका स्कोर होगा ये अलग-अलग यूनिवर्सिटी में शेयर होगा, जिस भी यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई किए हो। ओके, सभी यूनिवर्सिटी के लिए ये आपका सेम ही होगा, ये आपका स्कोर। नेक्स्ट है the score card will contain separate score for section 1 general paper 25 question and section 2 जो कि domain knowledge 75 question for each courses whenever applicable. तो यहाँ पर जो कि आपका Score Card दिया जाएगा, वहाँ पर आपको सेक्शन 1 एंड सेक्शन 2 यहाँ पर आपका अलग-अलग, अ, जो कि स्कोर होगा, बट ये दोनों को लेकर जो कि आपका Selection process में सब कुछ होने वाला है, जो भी यहाँ पर आपका एप्लीकेबल होगा अलग-अलग कोर्सेज के लिए। नेक्स्ट है the university can draw the merit list based on total score और only on the score achieved in the section second the domain knowledge section. तो यहाँ पर जो कि आपका मेरिट लिस्ट प्रिपेयर किया जाएगा based on the total score या फिर केवल यहाँ पर आपका डोमेन नॉलेज सेक्शन को देखा जाएगा। ठीक है, तो ये अलग-अलग यूनिवर्सिटी का मेरिट लिस्ट सब कुछ अलग-अलग ही आता है फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है किसी यूनिवर्सिटी में अप्लाई नहीं किए होंगे, तो जितना भी स्टूडेंट्स अप्लाई किए होंगे उसी यूनिवर्सिटी में, उसी यूनिवर्सिटी का अलग सा मेरिट लिस्ट आएगा। तो यहाँ पर आपका अलग-अलग यूनिवर्सिटी का मेरिट लिस्ट का रैंक भी अलग-अलग ये होगा। ठीक है, नेक्स्ट है evaluation of multiple choice question of all the test paper will be carried out using final answer key. तो यहाँ पर जो कि आपका इवैल्यूएशन प्रोसेस होगा ये फाइनल आंसर की के बेसिस से ही सब कुछ होने वाला है। जो भी आपका फाइनल आंसर की में मार्क्स होगा उसी मार्क्स जो कि आपका रिजल्ट में सब कुछ Score Card में आपको दिखाई देगा। Okay, the raw marks obtained by candidates will be consider for the computation of the result of CUET 2022। तो वहाँ पर जो कि आपका रिजल्ट दिया जाएगा उसी मार्क्स जो कि फाइनल आंसर की के हिसाब से सब कुछ दिया जाएगा। For multiple shift paper raw marks obtained by the candidates in different shifts और sessions will be converted to NTA score. तो यहाँ पर अलग-अलग शिफ्ट में किसी भी पेपर होता है तो यहाँ पर आपका नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस भी है। इसका जो कि प्रोसेस सब कुछ आपको डिटेल प्रोसीजर क्या-क्या है यहाँ पर आप पढ़ सकते हो, जो कि अपेंडिक्स आई वी में इंफॉर्मेशन बुलेटिन में आप जाकर सब कुछ यहाँ पर आप देख सकते हो। ये सब कुछ एनटीए का स्कोर से यहाँ पर आपका कन्वर्ट किया जाएगा। यहाँ पर मल्टीपल शिफ्ट में किसी भी पेपर का एंट्रेंस एग्जाम होता है तो ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखेंगे रीइवैल्यूएशन और रीचेकिंग ऑफ रिजल्ट। तो result for CUET 2022 will be processed based on final answer keys. तो फाइनल आंसर की के बेसिस से ही आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा। No grievance with regard to answer key after the declaration of result will be entertain. तो रिजल्ट डिक्लेयर के बाद यहाँ पर किसी भी तरीके का ग्रावियंस यहाँ पर आप नहीं दे सकते हो आंसर की के रिगार्डिंग। नेक्स्ट है the marks obtained by candidates will be consider for the computation of the result. तो यहाँ पर आपका रिजल्ट उसी तरीके से आएगा। नेक्स्ट है there shall be no revaluation or rechecking of the result, no correspondence in this regard shall be entertained. तो रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद यहाँ पर आप रीवैल्यूएशन या फिर रीचेकिंग यहाँ पर आप नहीं कर सकते हो कुछ। No score card will be dispatched to the candidates and the candidates are advised to download their score card for CUET 2022 from the website cuet.nta.nic.in। तो आपको Score Card जो है इंडिविजुअली सेंड नहीं किया जाएगा, आप जो है ऑफिशियल वेबसाइट में सब कुछ डाउनलोड कर सकते हो जब आपको दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर हम देखेंगे एडमिशन प्रोसेस आपका कैसे होता है अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ का। यहाँ पर बोला गया है merely appearing in CUET 2022 does not confer any right to the candidates for admission to the desirous university. तो आप CUET एंट्रेंस दे दिए तो यहाँ पर आपका कंफर्म नहीं होगा कि आप किसी भी यूनिवर्सिटी में आपका एडमिशन हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर आपका जो है Selection process भी होगा, काउंसलिंग प्रोसेस होगा, उसके बाद जो कि आपका वेरिफिकेशन होगा, सब होने के बाद जो कि आपका जो कि एडमिशन जो है कंफर्म होगा। The selection and admission in subject to fulfilling तो एडमिशन क्राइटेरिया, एडमिशन क्राइटेरिया आप फुलफिल किए होंगे, एलिजिबिलिटी होगा, rank in the merit list होगा, medical fitness, verification of original document and such criteria as may be prescribed by the university the candidates is applying for. तो जिस यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई किए हो उसी यूनिवर्सिटी का जो भी एलिजिबिलिटी होगा, रैंक होगा, verification of the original document, सब कुछ होने के बाद जो कि आपका एडमिशन जो है कंफर्म होगा।
Next, admission are handled at the level of central and participating universities for their respective program. तो इसका एडमिशन प्रोसेस जो कि हैंडल किया जाएगा इंडिविजुअली अलग अलग यूनिवर्सिटी का ये अलग अलग होगा। तो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो कि एंट्रेंस एग्जाम कर रहा है ये आपको केवल रिजल्ट ही देगा, आपको Score Card देगा, बट Selection process जो कि आपका जिस भी यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई किए हो उसी यूनिवर्सिटी का अलग अलग होगा सब कुछ। After the declaration of the CUET result by NTA, the respective universities will declare counselling और admission schedule and merit list based on the CUET score and the other criteria of the respective university. तो एनटीए केवल जो कि है रिजल्ट डिक्लेयर करेगा, counselling and admission schedule and merit list जो कि है अलग अलग यूनिवर्सिटी का ये आपका रेस्पेक्टिव यूनिवर्सिटी यहाँ पर आपका सब कुछ डिक्लेयर होगा, डिक्लेयर करेंगे। नेक्स्ट बोला गया है for all the admission related procedure और queries the candidates are advise to refer to the website of applied university. तो जिस यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई किए हो उसी यूनिवर्सिटी का जो कि आपका प्रोसीजर होगा, एडमिशन रिलेटेड क्वेरीज होगा, तो वहाँ पर आपको रेफर करना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट में आपको रेगुलरली विजिट करना होगा जिस भी यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई किए होंगे। ओके, तो बीएड का यहाँ पर हम बात करें तो फ्रेंड्स जितना भी आपका यूनिवर्सिटी है सभी यूनिवर्सिटी में तो आप अप्लाई किए होंगे, तो आपको सभी यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल वेबसाइट में जो कि आपको विजिट करना होगा after the declaration of the result, क्योंकि उसका उनका जो है एडमिशन जो कि काउंसलिंग प्रोसेस होगा मतलब डेट भी अलग अलग हो सकता है सभी का। नेक्स्ट बोला गया है the NTA has no role in the selection process. Selection process में एनटीए का कुछ रोल नहीं है। और यहाँ पर जो बोला गया है transfer, cancellation, conversion of seats and admission of the CUET appear candidates in the CUET courses and the refund of the fee paid by the paid by them to counselling authority और एडमिशन। तो यहाँ पर एनटीए का कुछ रोल नहीं है। यहाँ पर आपको रिजल्ट आने के बाद सब कुछ आपको उसी यूनिवर्सिटी को ही सब कुछ आपको देखना होगा, उसी यूनिवर्सिटी का वेबसाइट में जो भी आपका दिया गया है क्वेरी जो भी आपको करना होगा उसी यूनिवर्सिटी को ही सब कुछ आपको बाद में करना होगा, जो भी आपका ट्रांसफ़र के लिए, कैंसलेशन के लिए, किसी भी सीट के लिए, ओके, किसी भी आपका क्वेरी के लिए आपको उसी यूनिवर्सिटी का ही आपको सब कुछ देखना होगा। नेक्स्ट बोला गया है the letters, emails, grievance, queries, RTI application और court case pertaining to admission related matters और procedure will be entertain by NTA. The same may be address to the concern university. ठीक है, तो ये था सब कुछ आपका जो है एडमिशन प्रोसेस के बारे में था और रीवैल्यूएशन रीचेकिंग रिजल्ट के बारे में था, Score Card के रिलेटेड सब कुछ यहाँ पर हम डिटेल प्रोसेस को समझ लिए हैं। आपको किसी भी तरीके का डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। इस वीडियो में इतना ही था फ्रेंड्स। आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरीके का इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। तो thank you friends, thank you for watching. Please like, share and subscribe. Thank you friends.